भारत के यशश्वी प्रधान मंत्री, श्री नरेंदर मोधी जी के नेतरतों में आज विकास उनमुखी और कल्यानकारी योजनाओं का सीधा और पूरा लाब लोगों तक पहुँच रहा है। प्रधान मंत्री जी के संकल्प और विकास मंत्र सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के एक मजबूत ताकत है Digital India. Digital India के समाधान और नवाचार लोगों की जिंदगी को बहतर बनाने में लगातार योगदान दे रहे हैं. ऐसे कई प्लाटफॉर्म्स आज भारत को डिजिरली सक्षम समाज के रूप में स्थापित करने में महत्वपोर्ण भूमिका ने भा रहे हैं साथियों, मिनिमम गवर्मेंट, मैक्सिमम गवर्नांस के सिध्धानतों पर चलते हुए सरकार और जनता के बीच, सिस्टम और सुविधाओं के बीच, समच्याओं और सर्विस के बीच, गैप कम करना, इनके बीच की मुश्किले खत्म करना और जन सामान्य की सुविधा बढ़ाना इस समय की मांग रहा है और इसलिए बीचिटल इंडिया सामान्य नागरी को सुविधा और उनके एमपावर्मेंट का एक बहुत ससक्त माध्यम है देश के हर वर्पने, समाज के हर तबके ने, टेकनोलोजी आधारित ऐसी कई प्लाटफॉर्म्स को बहुत ही कारेकुशल, प्रभावी और किफायती तरीके से अपनाया है डिजिटल इंडिया के इसी संकल्प को आगे पढ़ाती एक नई पहल है E-Rupee यह भारत के सबसे सफलतम पेमेंट प्लाटफॉर्म भीम UPI पर आधारित है E-Rupee, RBI स्वीकरित एक प्लीपेट E-Voucher है जिसे NPCI यानी भारतियर राष्ट्रिय भुकतान निगम ने वित्य सेवा विभाग और बैंकों के सहयोग से विकसित किया है E-Rupee, विशिष्ट सेवा के भुकतान के लिए लाभार्थी को जारी किया जाता है यह एक QR कोड या SMS स्ट्रिंग आधारित E-Voucher है जिसे लाभार्थी के मोबाईल पर भेजा जाता है इस कोड के माध्यम से सेवा प्रदाता के अकाउंट में डाइरिक्ट फंड ट्रांसफर किया जाता है सरकारी संस्थाएं, कॉर्पुरेट या कोई भी सेवा प्रायोजग अपनी पार्टनर बैंक के मदद से E-Rupee Voucher जनेरेट कर सकते हैं सेवा प्रदाता केंद्र पर लाभार्थी E-Rupee के माध्यम से भुकतान कर सकते हैं सेवा प्रदाता केंद्र वाउचर के रूप में मिले QR कोड या SMS को स्कैन करेंगे लाभार्थी के वेरिफिकेशन के लिए एक कोड लाभार्थी के मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा वेरिफिकेशन हो जाने पर तुरंट भुकतान होने की पुष्टी हो सकेगी यह बाउचर कैशलिस और कॉंटाटलिस है इसका उपयोग सिर्फ एक बार ही किया जा सकता है यह पूरी तरह से सुरक्षित और विश्वसनिया है लाभार्थीों की निजी जानकारी पूरी तरह से गोपनिया होती है ई रूपी सुनिश्चित करता है सेवाओं की टागेटिड और लीक प्रूफ डिलीवरी वितरण प्रणाली के सरली करण के साथ साथ न्यूनितम प्रशासने कलागत ई रूपी सरकारी योचनाओं का लाब जन सामाने तक पहुँचाने के दिशा में एक क्रांतिकारी पहल है ई रूपी का उप्योग लोग कल्यान हेतू सरकार द्वारा चलाए जा रहे विभिन योचना जिसके तहट निश्चित उद्देश्य की पूर्ती के लिए भूगतान या अनुदान दिया जाता है को सुगमता पूर्वक लागू करने के लिए किया जा सकता है इसका उप्योग निजी संगठनों या किसी व्यक्ति द्वारा लोगों को किसी विशेश प्रायोचन के तहत लाब देने हेतू भी किया जा सकता है इस दिशा में स्वास्थ्य और परिवार कल्यान मंत्रालय और राश्ट्रिय स्वास्थ्य प्राधिकरण के सहयोग से कॉर्प्रेट्स द्वारा निजी कोविट टीका करण के इंद्रु पर टीका करण के भुगतान के लिए इ रुपी के पहले उप्योग का आज शुभारम माननिय प्रधान मंत्री जी के क पर कमलू से हो रहा है